नमस्कार आज मुईशी प्रेमचन जी का दिन है उन्हें याद करते हुए उनकी कहानी इदगा मुझे फिर याद आ गई आज सुनिए कहानी इदगा लेखक मुईशी प्रेमचन रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद इद आई है कितना मनोहर कितना सुहावना प्रभाव है व्रिक्षों पर अजीब हर्याली है खेतों में कुछ अजीब रोनक है आस्मान पर कुछ अजीब लालिमा है आज का सूरे देखो, कितना प्यारा, कितना शीतल है, यानि संसार को ईब की बधाई दे रहा है गाउं में कितनी हलचल है, ईदगा जाने की तयारियां हो रही है किसी के कुर्ते में बटन नहीं है, पर उसके घर से सुई धागा लेने दोड़ा जा रहा है किसी के जूते कड़े हो गए हैं, उनमें तेल डालने के लिए तेली के घर पर भागा जाता है जल्दी जल्दी बैलों को सानी पानी दे दे, ईदगा से लोटते लोटते दोपैर हो जाएगी तीन कोस का पैदल रास्ता, फिर सेकड़ों आदमियों से मिलना भेटना, दोपैर के पहले लोटना असंभव है लड़के सबसे ज़्यादा प्रसन है, किसी ने एक रोजा रखा है, वह भी दोपैर तक, किसी ने वह भी नहीं लेकिन एदगा जाने की खुशी उनके हिस्से की चीज है, रोजे बड़े बुडों के लिए होते है रोजे बड़े बुडों के लिए होंगे, उनके लिए तो ईद है, रोज ईद का नाम रटते थे आजवे आ गई, अब जल्दी पड़ी है कि लोग ईदगा क्यों नहीं चलते इन्हें ग्रहस्ती चिंताओं से क्या प्रयोजन सेवईयों के लिए दूद और शक्कर घर में है या नहीं इनकी बला से ये तो सेवईयां खाएंगे वे क्या जाने कि अबबाजान क्यों बधवास चोधरी कायम अली के घर दोड़े जा रहे हैं उन्हें क्या खबर कि चोधरी आँखे बदल लें तो ये सारी ईद मुहरम हो जाए उनकी अपनी जवों में तो कुवेर का धन भरा हुआ है बार बार जेब से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं और खुश हो कर फिर रख लेते हैं महमूद गिनता है एक, दो, दस, बारा उसके पास बारा पैसे हैं महसिन के पास एक, दो, तीन, आठ, नो, पन्रा पैसे हैं इन्ही अनगिनती पैसों में अनगिनती चीज़े लाएंगे खिलोने, मिठाईया, बिगूल गेन, और जाने क्या-क्या और सबसे प्रसंद है हामिद वह चार-पांच साल का गरीब सूरत दुबला पतला लड़का जिसका बाप गतवर्श हैजे की भेट हो गया और मा न जाने क्यों पीली होती होती एक दिन मर गई किसी को पता, क्या पता, क्या बिमारी है कहती तो कौन सुनने वाला था दिल पर जो कुछ बीटती थी, वह दिल में ही सहती थी और जब ना सहा गया, तो संसार से विदा हो गई अब हामिद अपनी पूरी दादी अमीना की गोद में सोता है और उतना ही प्रसन है, उसके अबाजान रुपे कमाने गए है बहुत सी थैलिया लेकर आएंगे अमी जान अल्ला मिया के घर से उसके लिए बड़ी अच्छी चीजे लाने गई है इसलिए हामिद प्रसन है, आशा तो बड़ी चीज है और फिर बच्चों की आशा, उनकी कल्पना तो राई का परवत बना लेती है हामिद के पाउं में जूते नहीं है सिर पर एक पुरानी धुरानी टोपी है जिसका गोटा काला पड़ गया है फिर भी वे प्रसन है, जब उसके अबाजान थैलिया और अमी जान नियामते लेकर आएंगी तो वे दिल से अर्मान निकाल लेगा तब देखेगा मोसिन, नूरे और सम्मी कहां से उतने पैसे निकालेंगे अब आगे नमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही है आज ईद का दिन उसके घर में दाना नहीं आज आबिद होता तो क्या इस तरह ईद आती और चली जाती इस अंदकार और निराशा में वे डूबी जा रही है किसने बुलाया था इस निगोडी ईद को इस घर में उसका काम नहीं लेकिन हामिद उसे किसी के मणने जीने के क्या मतलब उसके अंदर प्रकाश है बहर आशा विपत्ती अपना सारा दलबल लेकर आए हामिद की आनंद भरी चित्वन उसका विधवन्स कर देगी हामिद बीतर जाकर दादी से कहता है तुम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले आऊंगा बिल्कुल ने डरना अमीना का दिल कचोट रहा है गाव के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं हामिद का बाप अमीना के सिवा और कौन है उसे कैसे अकेले मेले में जाने दे उस भीड़बार से बच्चा कहीं खो जाये तो क्या हो नहीं अमीना उसे यो ना जाने देगी ननी सिजान तीन को उस चलेगा कैसे पैर में छाले पढ़ जाएंगे जूते भी तो नहीं है मैं थोड़ी थोड़ी दूर पर उसे गोद में ले ले लेती लेकिन यहां सेवियां कोन पकाएगा पैसा होते तो लोटते लोटते सब सामगरी जमा करके चटपट बना लेती यहां तो घंटो चीजे जमा करते लगेंगे मांगी का ही तो भरोसा ठहरा उस दिन फहीमन के कपड़े सिले थे आठ आने पैसे मिले थे उस उठनी को इमान की तरह बचाती चली आती थी इसी ईद के लिए लेकिन कल ग्वालन सिर पर सवार हो गई तो क्या करती हामिद के लिए कुछ नहीं है तो दो पैसे का दूद तो चाहिए ही अब तो कुल दो आने पैसे बच रहे हैं तीन पैसे हामिद की किसी को आखों नहीं लगता किस किस से मूँ चुराएगी और मूँ क्यों चुराए साल भर का त्योहार है जिन्दगी खहरियत से रहे उनकी तकदीर भी तो उसी के साथ है बच्चे को खुदा सलामत रखे ये दिन भी कट जाएंगे गाउं से मिला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था कभी सब के सब दोड कर आगे निकल जाते फिर किसी पेड के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतजार करते ये लोग क्यों इतना दीरे दीरे चल रहे हैं हामिद के पेरों में तो जैसे पर लग गए है मैं कभी ठक सकता है शहर का दामन आ गया सड़क के दोनों और अमीरों के बगीचे है पकी चार दिवारी बनी हुई है पेडों में आम और लीचियां लगी हुई है कभी कभी कोई लड़का कंकडी उठाकर आम पर निशाना लगाता है माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है लड़के वहाँ से एक फलंग पर हैं खूब हस रहे हैं माली को कैसा उल्लू बनाया है बड़ी बड़ी मारते आने लगी ये अदालत है ये कॉलेज है ये कलब घर है इतने बड़े कॉलेज में कितने लड़के पढ़ते होंगे सब लड़के नहीं है जी बड़े बड़े आदमी है सच उनकी बड़ी बड़ी मूचे हैं इतने बड़े हो गए अभी तक पढ़ते जाते हैं न जाने कब तक पढ़ेंगे और क्या करेंगे इतना पढ़कर हामेत के मदरसे में दो तीन बड़े बड़े लड़के हैं बिल्कुल तीन कोडी के रोज मार खाते हैं काम से जी चुराने वाले इस जगह भी उसी तरह के लोग होंगे और क्या कलब घर में जादू होता है सुना है या मुर्दों की खोपड़ियां दोड़ती है और बड़े बड़े तमाशी होते हैं पर किसी को अंदर नहीं जाने देते और वहाँ शाम को सहाब लोग खेलते हैं बड़े बड़े आदमी खेलते हैं मुचो दाड़ी वाले और मेमें भी खेलती हैं सच हमारी अम्मा को ये दे दो क्या नाम है बैट तो उसे पकड़ ही ना सके गुमाते ही लुड़क जाएं महमूद ने कहा हमारी अम्मी जान का तो हाथ कांपने लगे अल्ला कसम मोसिन बोला चलो मनो आटा पीस डालती हैं जरासा बैट पकड़ लेंगी तो हाथ कांपने लगेंगे सैकडो घड़े पानी रोज निकालती हैं पांच घड़े तो तेरी भैस पी जाती है किसी मेम को एक घड़ा पानी भरना पड़े तो आँको तक अंदेरी आजाए महमूद कहता है लेकिन दोड़ती तो नहीं उचल कुद तो नहीं सकती मोसिन हाँ उचल कुद तो नहीं सकती लेकिन उस दिन मेरी गाएं खुल गई थी और चोदरी के खेत में जा पड़ी थी अम्मा इतनी टेज दोड़ी कि मैं उन्हें नपा सका सच आगे चलें हलवाईयों की दुकाने शुरू हो गई आज खूब सजी हुई थी इतनी मिठाईयां कोन खाता है देखो ना एक एक दुकान पर मनो होंगी सुना है रात को जिन्नात आकर खरीद ले जाते हैं अबा कहते थे कि आधी रात को एक आदमी हर दुकान पर जाता है और जितना माल बचा होता है वे तुलवा लेता है और सच मुझ के रुपे देता है बिलकुल ऐसे ही रुपे हामित को यकीन ना आया ऐसे रुपे जिन्नात को कहां से मिल जाएंगे मोसिन ने का जिन्नात को रुपे की क्या कमी जिस खजाने में चाहिल चले जाएं लोहे के दरवाजे तक उन्हें नहीं रोक सकते जनाब आप हैं कि स्फेर में हीरे जवारत तक उनके पास रहते हैं जिससे खुश हो जाएं उसे टोकरो जवारत दे दिये अभी यहीं बैठे हैं पांच विंड में कलकत्ता पहुँच जाएं हामिद ने फिर पूचा जिन्नात बहुत बड़े बड़े होते हैं मोसिन एक-एक सिर आसमान के बराबर होता है जी जमीन पर खड़ा हो जाए तो उसका सिर आसमान से जा लगे मगर चाहे तो एक लोटे में गुच जाए हामिद लोग उन्हें कैसे खुश करते होंगे कोई मुझे ये मंतर बता दे तो एक जिन्न को खुश कर लूँ मोसिन अब ये तो नहीं जानता लेकिन चोधरी साब के काबू में बहुत से जिन्नात हैं कोई चीच चोरी हो जाए चोधरी साब उसका पता लगा देंगे और चोर का नाम बता देंगे जुमराती का बच्छवा उस दिन खो गया था तीन दिन हरान हुए कही ना मिला तब जख मार कर चोधरी के पास गए चोधरी ने तुरंट बता दिया मवेशी खाने में और वहीं मिला जिन्नात आकर उन्हें सारे जहान की खबर दे जाते हैं आब उसकी समझ में आ गया कि चोधरी के पास क्यों इतना धन है और क्यों उनका इतना सम्मान है आगे चले यह पुलिस लाइन है यहीं सब कॉंस्टेबल कवायत करते है रेटन फाइफो रात को बचारे घूम घूम कर पहरा देते हैं नहीं चोरिया हो जाए मोसिन ने प्रतिवात किया यह कॉंस्टेबल पहरा देते हैं तब ही तुम बहुत जानते हो अजी हजरत यह चोरी करते हैं शहर के जतने चोर डाकू है सब इनसे मोहले में जाकर जाकते रहो जाकते रहो पुकारते हैं तब ही इन लोगों के पास इतने रुपे आते हैं मेरे मामू एक ठाने में कॉंस्टेबल है बरस रुपई आप महीना पाते हैं लेकिन पचास रुपे घर बेशते हैं अल्ला कसम मैंने एक बार पूछा था कि मामू आप इतने रुपे कहां से पाते हैं हसकर कहने लगे बेटा अल्ला देता है फिर आप ही बोले हम लोग चाहें तो एक दिन में लाखों मार लाएं हम तो इतना ही लेते हैं जिसमें अपनी बदनामी ना हो और नोकरी ना चली जाए हामिन ने पूछा ये लोग चोरी करवाते हैं तो कोई इन्हें पकड़ता नहीं मोसिन उसकी नादानी पर दया दिखा कर बोला अरे पागल इन्हें कौन पकड़ेगा पकड़ने वाले तो ये लोग खुद हैं लेकिन अल्ला इन्हें सजा भी खूब देता है हराम का माल हराम में जाता है थोड़े ही दिन हुए मामु के घर में आग लग गई सारी जमा पूंजी जल गई एक बरतन तक ना बचा कई दिन पेड़ के नीचे सोए अब बस्ती घनी होने लगी इदगा जाने वालों की टोलिया नजर आने लगी एक से एक भड़की ले वस्त्र पहने हुए कोई एक के तांगे पर सवार कोई मोटर पर सभी इत्र में बसे सभी के दिलों में उमंग ग्रामीनों का ये छोटा सा धल अपनी विपनता से बेखबर संतोश और धहरे में मगन चला जा रहा था बच्चों के लिए नगर की सभी चीजे अनोखी थी जिस चीज की और ताक्ते ताक्ते ही रह जाते और पीछे से हौन की आवाज आने पर भी ना चेतते हामित तो मोटर के नीचे जाते जाते बचा सहसा इदगा नजर आई उपर इमली के घनेव रिक्षों की चाया है नीचे पका फर्ष है जिस पर जाजम बिचा हुआ है और रोजेदारों की पंक्तियां एक के पीछे एक न जाने कहां तक चली गई है पकी जगत के नीचे जहां जाजम भी नहीं है नए आने वाले आकर पीछे की कतार में खड़े हो जाते हैं आगे जगए ही नहीं है यहां कोई धन और पद नहीं देखता इसलाम की निगाह में सब बराबर हैं इन ग्रामीनों ने भी वजू किया और पिछली पंक्ती में खड़े हो गए कितना सुंदर संचालन है कितनी सुंदर विवस्ता लाकों सिर एक साथ सजदे में जुग जाते हैं फिर सबके सब एक साथ खड़े हो जाते हैं एक साथ जुगते हैं और एक साथ खड़े हो जाते हैं एक साथ खड़े हो जाते हैं, एक साथ जुकते हैं और एक साथ खड़े हो जाते हैं, कई बार यही क्रिया होती है, जैसे बिजली की लाखों बत्तियां एक साथ प्रदीप्थों और एक साथ बुझ जाएं और यही क्रम चलता रहे, कितना अपूर द्रश्य, जिसकी सामोही क् प्रिद्धा, गर्व और आत्मा नंसे भर देती ही। मानो ब्रात्रित्व का एक सूत्र इन समस्त आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए है। उट छड़ों में लड़के हुए हैं, एक पैसा देकर बैठ जाओ और पच्चिस चक्करों का मजा दो। महमूद और महसिन और नूरे और सम्मी इन गोड़ों और उटों पर बैठते हैं, हामें दूर खड़ा है, तीन ही पैसे तो उसके पास हैं, अपने कोश का एक पिहाई जरा सा चक्कर खाने के लिए नहीं दे सकता, सब चर्कियों से उतरते हैं, आप खिलोने लेंगे, उदर दुकानों की कतारे लगी हुई हैं, तरह तरह के खिलोने हैं, सिपाही और गुजरिया, राज और वकी, भिष्टी और धोबिन और सादू, वे कितने सुन्दर खिलोन जुकी हुई है, उपर मशक रखे हुए हैं, मशक का मुँ एक हाथ से पकड़े हुए, कितना प्रसन है, शाहिद कोई गीत गारा है, बस मशक से पानी उडेलना ही चाता है, नूरे को वकील से प्रेम है, कैसी विद्धता है उसके मुँ, मुख पर, काला चोगा, नीचे सफे अचकन, अचकन के सामने की जेब में घडी, सुनेरी, जंजीर, एक हाथ में कानून का पोथा लिये हुए, मालूम होता है, अभी किसी अदालत से जिरह या बहस किये चले आ रहे हैं, ये सब दो-दो पैसे के खिलोने हैं, हामित के पास कुल तीन पैसे हैं, इतने महंगे खि चूर-चूर हो जाए, जरा पानी पड़े तो सारा रंग दूल जाए, ऐसे खिलोने लेकर वे क्या करेगा, किस काम के, महसिन कहता है, मेरा भिष्टी रोज पानी दे जाएगा, साँज सबेरे, महमूद, और मेरा सिपाई घर का पहरा देगा, कोई चोर आएगा, तो फोरण चूर हो जाए, लेकिन लचाई हुई आँखों से खिलोनों को देख रहा है, और चाहता है कि जरा देर के लिए उन्हें हाथ में ले सकता, उसके हाथ अनायास ही लपकते हैं, लेकिन लड़के इतने त्यागी नहीं होते, विशेशकर जब अभी नया शोक है, हामिद लल चा चाहता ही रह जाता है, खिलोनों के बाद मिठाईयां आती हैं, किसी ने रेवडियां ली हैं, किसी ने गुलाब जमुन, किसी ने सोहन हलवा, मजे से खा रहे हैं, हामिद बिरादरी से प्रतक है, अब आके के पास तीन पैसे हैं, क्यों नहीं कुछ लेकर खाता, ललचाई चांकों से सबकी और देखता है, महसिन कहता है, हामिद रेवडी ले जा कितनी खुश्बूदार है, हामिद को संदे हुआ, ये केवल कुरूर विनोध है, महसिन इतना उदार नहीं है, लेकिन जानकर भी उसके पास जाता है, महसिन दोने से एक रेवडी निकाल कर हामिद की और बढ़ाता है हामिद हाथ फैलाता है मोसिन रेवडी अपने मुह में रख लेता है महमूद नोरे और सम्मी खूप तालियां बजा बजा कर हसते हैं हामिद खिसिया जाता है मोसिन अच्छा अबकी जरूर देंगे हामिद अल्ला कसम ले जा हामिद रखे रहो क्या मेरे पास पैसे नहीं है सम्मी तीन ही पैसे तो हैं तीन पैसे में क्या केल ओगे महमूद हमसे गुलाब जामुन ले जाओ हामिद मुहसिन बढ़ी नेमत है किताब में इसकी बुराईयां लिखी है महसिन लेकिन दिन में कह रहे होगे लेकिन दिल ही दिल में कह रहे होगे कि मिले तो खा ले अपने पैसे क्यों नहीं निकालते महमूद इसे समझते हैं इसकी चालाकी जब हमारे सारे पैसे खर्च हो जाएंगे तो यह हमें लल्चा लल्चा कर खाएगा मिठाईयों के बाद कुछ दुकाने लोही की चीजों की, कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की, लड़कों के लिए यहां कोई आकर्शन न था, वे सब आगे बढ़ जाते हैं, हामित लोही की दुकान पर रुख जाता है, कई चिम्टे रखे हुएं, उससे ख्याल आया, दादी के पस चिम्टा नहीं है, तब इ चिम्टा ले जाकर दादी को दे दे, तो वे कितनी प्रसन्न होगी, फिर उनकी उंगलियां कभी न जलेंगी, घर में एक काम की चीज हो जाएगी, खिलोने से क्या फाइदा, वेर्थ में पैसे खराब होते हैं, जरा देर ही तो खुशी होती है, फिर तो खिलोने को कोई आग निकाल कर उसे दे दो, अम्मा बिचारी को कहां फुरसत है कि बजार आएं, और इतने पैसे ही कहां मिलते हैं, रोज हाथ जला लेती है, हामित के साथ ही आगे बढ़ गए हैं, सबील पर सबके सब शर्बत पी रहे हैं, देखो सब कितने लालची हैं, इतनी मिठाईयां मुझे किसी ने एक भी ना दी, उस पर कहते हैं मेरे साथ खेलो, मेरा ये काम करो, अब अगर किसी ने कोई काम करने को कहा, तो पूछूंगा, खाएं मिठाईयां, आप मू सड़ेगा, फोड़े फुनसिया निकलेंगी, आप ही जबान चटोरी हो जाएगी, तब घर से पैस जा, अम्मा के लिए चिम्टा लाया है, कितना अच्छा लड़का है, इन लोगों के खिलोने पर कौन इने दुआएं देगा, बड़ों की दुआएं सीधे अल्ला के दरबार में पहुंचती हैं, और तुरन सुनी जाती हैं, मैं भी इनसे मिजाज क्यों सो हूँ, मैं सही किसी से कुछ मांगने तो नहीं जाता, आखिर अबाजान कभी न कभी आएंगे, अम्मा भी आएंगी ही, फिर इन लोगों से पूछूंगा कितने खिलोने लोगे, एक एक को टोकरियों खिलोने दिखा दूँ, और दिखा दूँ कि दोस्तों के साथ इस तरह का सुलूग किया जाता है, यह नहीं कि एक पैसे की रेवडिया ली तो चिड़ा चिड़ा कर खाने लगे, सबके सब हसेंगे कि हामिद ने चिम्टा लिया है, हसे मेरी पला से, उसने दुकानदर से पूछा, यह चिम्टा कितने का है, दुकानदर ने उसकी और देखा, और कोई आदमी स आतना देख कर कहा, तुम्हारे काम का नहीं है जी, Michigan क्यों नहीं है, और यहां कि अउलाद लाएं है, तो बताते क्यों नहीं कि कितने पैसे का है, छे पैसे लगेंगे, हामिद का दिल बैठ गया, ठीक ठीक, पांच पैसे लगेंगे, लेना हो То लो, नहीं तो चलते बनो हामिद ने कलेजा मजबूत करके कहा तीन पैसे लोगे ये कहता हुआ वे आगे बढ़ गया कि दुकानदार की गुड़किया ना सुने लेकिन दुकानदार ने गुड़किया नहीं दी बुलाकर चिम्टा दे दिया हामिद ने उसे इस तरह कंदे पर रखा मानो बंदूख है और शान से अकड़ता हुआ संग्यों के पास आया जरा सुने सब के सब क्या क्या आलोचनाए करते हैं मोसिन ने हसकर का ये चिम्टा क्यों लाया आप अगले इसे क्या करेगा हामिद ने चिम्टे को जमीन पर पटक कर का जरा अपना भिष्टी जमीन पर गिरा दो सारी पसलियां चूर चूर हो जाएं बच्चे की महमूद बोला तो ये चिम्टा कोई खिलोना है हामिद खिलोना क्यो नहीं है अभी कंदे पर रखा बंदूख हो गई हाथ में लिया फकीरों का चिम्टा हो गया चाहूं तो इस से मजीरे का काम ले सकता हूं एक चिम्टा जमादू तो तुम लोगे सारे खिलोनों की जान निकल जाए तुमारे खिलोने कितना ही जोर लगाएं मेरे चिम्टे का बाल भी बांका नहीं कर सकते मेरा बहादूर शेर है चिम्टा सम्वी ने खंजरी ली थी प्रभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलोगे दो आने की है हामिद ने खंजरी की और उपेक्षा से देखा मेरा चिम्टा चाहे तो तुम्हारी खंजरी का पेट फार डाले बस एक चमडे की जिल्ली लगा दी डब डब बोलने लगी जरासा पानी लग जाए तो खत्म हो जाए मेरा बहादूर चिम्टा आग में, पानी में, आंधी में, तुफान में बराबर डटा रहेगा चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया, अब पैसे किसके पास धरे हैं फिर मेले से दूर निकलाए हैं, नो कपके बजगे, धूप तेज हो रही है घर पहुँचने की जल्दी हो रही है, बाप से जिद भी करें तो चिम्टा नहीं मिल सकता हामिद है बड़ा चलाक, इसलिए बदमाश ने अपने पैसे बचा रखे थे अब बालकों के दो दल हो गए हैं, महसिन, महमूद, सम्मी और नूरे एक तरफ हैं हामिद अकेला दूसरी तरफ शास्त्रार्थ हो रहा है, सम्मी तो विधर्मी हो गया दूसरे पक्ष से जा मिला, लेकिन महसिन, महमूद और नूरे हामिद से एक एक दो दो साल बड़े होने पर भी हामिद के आगातों से आतंकित हो उटे हैं उसके पास नयाय का बल है और नीती की शक्ती, एक और मिट्टी है दूसरी और लोहा जो इस वक्त अपने को फूलात कह रहा है, वे अजे है, घातक है, अगर कोई शेर आ जाए, मिया भिष्टी के छक्के छूट जाएं जो मिया सिपाही मिट्टी की बंडूग छोड़के भागे, वकील साब की नानी मर जाए, चोगे में मूझ छिपा कर जमीन पर लेट जाए, मगर ये चिम्टा, ये बहादुर, ये रुस्त में हिन, लपक कर शेर की गर्दन पर सवार हो जाएगा, और उसकी आँखे निकाल लगेगा, मोसिन परास्त हो गया, पर महमूद ने पूला, अगर बच्चा पकड़ जाए तो अदालत में बंदे बंदे फिरेंगे, तब तो वकील साब के पैरों पढ़ेंगे, हामिद इस प्रबलतर का जवाब न दे सका, उसने पूछा हमें पकड़ने कोन आएगा, नूर देखकर दूर से भागेंगे, पकड़ेंगे क्या बिचारे, मोसिन को एक नई चोट सूज गई, तुम्हारे चिम्टे का मूँ रोज आग में जलेगा, उसने समझा था कि हामिद ला जवाब हो जाएगा, लेकिन ये बात नहीं हुई, हामिद ने तुरन जवाब दिया, वकील, सिपाई और भिष्टी, लोंडियों की तरह घर में घुश जाएंगे, आग में वहर काम है, जो ये रुस्त में हिंद कर सकता है, महमूद ने एक जोर लगाया, वकील साब कुरसी मेज पर बैठेंगे, तुम्हारा चिम्टा तो बावर्ची खाने में जमीन पर पढ़ा रहने के सिवा और क्या कर सकता है, इस तरक ने संभी और नूरे को भी राजी कर दिया, कितने ठिकाने की बात कही है, चिम्टा बावर्ची खाने में पढ़ा रहने के सिवा है और क्या कर सकता है, हामित को कोई फड़कता हुआ जवाब न सूजा, तो उसने धानली शुरू की, मेरा चिम्टा बावर्ची खाने में नहीं रहेगा, वकील साब कुर्सी पर बैठेंगे, तो जाकर उन्हें जमीन पर पटक देगा, और उनका कानून उनके पेट में डाल देगा, बात कुछ बनी नहीं, खाली गाली गलोज थी, लेकिन कानून को पेट में डालने वाली चीज है, उसको पेट के अंदर डाल दिया जाए, जाना बेतु की सी बात होने पर भी कुछ नयापन रखती है, हामिद ने मैदान मार लिया, उसका चिम्टा रुस्त में हिंद है, अब उससे, अब इसमें महमूद, महसिन, नूरे, सम्मी, किसी को भी आपत्ती नहीं ह हो सकती, विजेता को हारने वाले से जो सत्कार मिलना स्वभाविक है, वे हामिद को भी मिला, औरों ने तीन-तीन-चार-चार आने पैसे खर्च किये, पर कोई काम की चीज न लग सके, हामिद ने तीन पैसे में रंग जमा लिया, सची तो है, खिलोनों का क्या भरोसा, प्रदी की शर्ते तैह होने लगी, मोसिन ने का, जर अपना चिम्टा दो, हम भी देखे, तुम हमारे भिष्टी लेके देखो, महमूद और नूरे ने भी अपने-पने खिलोने पेश किये, हामिद को इन शर्तों को मानने में कोई आपत्ती ना थी, चिम्टा बारी-बारी स सबके हाथ में गया, और उनके खिलोने बारी-बारी से हामिद के हाथ में आए, कितनी खूबसूरत खिलोने हैं, हामिद ने हारने वालों के आसु पोचे, मैं तो तुम्हें चिडा रहा था, सच, ये चिम्टा भला इन खिलोनों की क्या बराबरी करेगा, मालुम होता है, अ कोई हमें दूआ तो ना देगा, महमूद, दूआ को लिये फिरते हो, उल्टे मार ना पड़े, अम्मी जरूर कहेंगी कि मेले में यही मिट्टी के खिलोने मिले, हामिद को स्विकार करना बड़ा कि खिलोनों को देखकर किसी की माँ इतनी खुशना होगी, जितनी दादी च अब कुछ करना था और इन पैसों के इन उपाये पर पच्टावे की बिल्कुल चरूरत नहीं थी, फिर वह चिम्टा तो रुस्त में हिंद है और सभी खिलोनों का बाश्या, रास्ते में महमूद को बूख लगी, उसके बाप ने केले खाने को दिये, महमूद ने हामिद को साजी बनाया, उसके अन्य मित्र मूत आकते रह गए, ये उस चिम्टे का प्रसाद था, ग्यारा बजे गाउं में हल्चल मच गई, मेले वाले आ गए, महसिन की छोटी बहन ने दोड़कर भिष्टी उसके हाथ से छीन लिया और मारे खुशी के जा उचली, तो मिया वकील का आंत, उनके प्रतिष्ठा अनकूल इससे जादा गोरव में हुआ, वकील जमीन पर या ताक पर तो बैट नहीं सकता, उसकी मर्यादा का विचार तो करना ही होगा, दिवार में खूटियां गाड़ी गई, उन पर लकडी का एक पटरा रखा गया, पटरे पर कागज का कालीन बिचाया गया, वकील साब राजा भोज की बाती उस हांसन पर विराजे, नूरे ने उन्हें पंखा जलना शुरू किया, अदालतों में खस के और बिजली के पंखे रहते हैं, क्या यहां मामूली पंखा भी ना हो, कानून की गर्मी दिमाग पर चड़ जाएगी की नहीं, बांस का पंखाया और नूरे हवा करने लगे, मालूम नहीं पंखे की हवा से या पंखी की चोट से, वकील साब स्वर्ग लोग से मृत्ति लोग में आ रहे हैं, और उनका माटी का चोला माटी में मिल गया, फिर बड़े जोर शोर से मातम हुआ, और वकील साब की अस के फटे पुराने चितरे बिचाये गए, जिसमें सिपाई साब अराम से लेटे, नूरे ने ये टोकरी उठाई और अपने द्वार का चक्कर मांगने लगाने लगे, उनके तोनों छोटे भाई सिपाई की तरह छोने वालों जाकते लहों पुकारते चलते हैं, मगर रात तो अंधेरी होनी चाहिए, नूरे को ठोकर लग जाती है, टोकरी उसके हाथ से छूट कर गिर पड़ती है, मिया सिपाई अपनी बंदूख लिए जमीन पर आ जाते हैं, उनकी एक तांग में विकार आ जाता है, महमूत को आज ग्यात हुआ कि वे अच्छा डक्टर है, उसको ऐ ऐसा मरहम मिल गया है, जिससे वे टूटी टांग को आनन फानन में जोड सकता है, केवल गूलर का दूद चाहिए, गूलर का दूद आता है, टांग जवाब दे देती है, शल्ले क्रिया असफल हुई, तब उसकी दूसरी टांग भी तोड़ दी जाती है, अब कम से कम एक अलरदार साफा खुरच दिया गया है, अब उसका जितना रुपान तरचाओ कर सकते हो, कभी कभी तो उससे बाट का काम भी लिया जाता है, अब मिया हामित का हाल सुनिये, अमीना उसकी आवाज सुनते ही दोड़ी और उसे गोद में उठा कर प्यार करने लेगी, सहसा उसक में चिम्टा देखकर उच्चों की, ये चिम्टा कहां था, मैंने मोल लिया है, कै पैसे में, तीन पैसे दिये, अमीना ने छाती पीट ली, ये कैसा बे समझ लड़का है, कि दुपैर हुआ, कुछ खाया न पिया, लाया क्या चिम्टा, सारे मेले में तुझे और कोई चीज ना मिली, जो ये लोहे का चिम्टा उठा लाया, हामिद ने अप्राब्दी भाव से कहा, तुम्हारी उंगलियां तवे से जल जाती थी, इसलिए मैंने इसे लिया, बुढिया का क्रोध तुरं स्नेय में बदल गया, और स्नेय भी वहने ही जो प्रगल्ब होता है, और अपन दूसरों को खिलोने लेते और मिठाई खाते देखकर इसका मन कितना लल्चाया होगा, इतना जबत इससे हुआ कैसे, वहां भी इसे अपनी बुढिया दादी की याद बनी रही, अमीना का मन गदगद हो गया, और अब एक बड़ी विचित्र बात हुई, हामिद के इस चिम देती जाती थी, और आशू की बड़ी भूंदे गिराती जाती थी, हामिद इसका रहस से क्या समिशता, शुक्रिया